देखो, कैप्टन कोई भी हो, कैप्टन कैसा भी हो, कैप्टन आप किसी कैप्टन के फ़ैन हो या ना हो, लेकिन जो बच्चे हैं हम उनके अगेंस्ट नहीं हो सकते, बराबर है। जो बच्चे हैं जिनके कैप्टन कोई भी हो, चाहे वो सलमान हो, दानिश हो, साइली, अरु, पवन, Arudeep, मतलब आपको जिनको सपोर्ट करना है आप करो एज ए कैप्टन। बट बच्चों को हम नहीं कह सकते कि ये बुरा है ये अच्छा नहीं है। हर एक का मॉरल, मुझे लगता है कि हर हमने सपोर्ट तो सबको करना है। बात यह है कि टैलेंट वो तो बच्चों को दिखाना पड़ेगा अगर आपको जीतना है तो। सेमीफाइनल की बात आ चुकी है और सेमीफाइनल मतलब कुछ ना कुछ कोई ना कोई निकलने वाला है। ये एक तरीके से कुछ लोगों के लिए सैड मोमेंट भी होगा, कुछ लोगों के लिए हैप्पी मोमेंट भी होगा। अब वक्त बताएगा कि कौन जीतेगा कौन नहीं। मैंने पहले भी बोला था SSS3 जल्दी ख़त्म होने वाला है और SSS4 के लिए ही तो मस्का लगा रहे ना Arudeep को ये लोग सोनी वाले, तो वो तो भाई पिघल जाएंगे, वो उनकी आदत है। थोड़ा हाय हेलो कर लो उनको, हैप्पी स्माइल दे दो, वो दोनों बेचारे इतने भोले हैं कि वो पिघल ही जाते हैं। तो आप ये मान के ही चलो कि SSS4 में ये लोग होंगे। हालांकि मैं दिल से चाहूँ, मेरा ओपिनियन नहीं होने चाहिए, हो अगर होने चाहिए तो ये बाकी के लोग नहीं चाहिए। मतलब समझ जाओ आप कि ये ये और ये स्पेशली ये नेहा को लेके तो मैं बोलूँगा यार कोई अलग ही जज हो तो बेटर है यार। तो अभी देखते हैं भाई, अभी हम कुछ बोल नहीं सकते इस मामले में क्या होगा क्या नहीं। बट हाँ, ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है, आज मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, आपको बस दिल से बताना है कि सेमीफाइनल कौन जीत रहा है। कोई भी कैप्टन हो, चाहे कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई बच्चा आपका फेवरेट होता है, कैप्टन नहीं होता है, पर वो बच्चा टैलेंटेड होता है। कभी-कभी कैप्टन आपका फेवरेट होता है, लेकिन आपको लगता है कि यार ये बच्चा तो इस, जो इसके साथ जो है टीम वाला जो मेंबर है यार वो तो उस बंदे का ज़्यादा बेटर है। तो ये आपको बायस नहीं होना है भाई। आपको क्या लगता है दिल से कि नहीं, आप ये मत देखो कि कैप्टन कौन है, आपको क्या लगता है कि किस में है वो एक ताकत कि ये सेमीफाइनल ही नहीं फाइनल कौन जीत सकता है। या फिर चलो अभी सेमीफाइनल की ही बात कर लेते हैं, तो आप अपना ओपिनियन ज़रूर कमेंट्स में बताना, क्योंकि अब ये सीरियस टॉपिक आ चुका है। अब सेमीफाइनल आया, आना मतलब it's very big moment, achievement. कुछ लोगों के लिए सैड मोमेंट भी होगा क्योंकि आपका फेवरेट कोई ना कोई एलिमिनेट भी हो सकता है। तो ये अब, अब ये सीरियस टॉपिक्स शुरू हो चुके हैं, सीरियस बातें हैं। अब वो नेहा वेहा को ज़रा बाजू में रखेंगे आप। आप कमेंट्स में बताइए कौन लगता है कौन जीतेगा ये शो। चलो ठीक है, शो को जाने दो, पहले ये बताओ फाइनल तक कौन पहुंचेगा, SEMIFINAL में एलिमिनेट कौन होगा, आपको क्या लगता है, या फिर जीतेगा कौन? मुझे आप अपने, अपना ओपिनियन मुझे जानना है आपके हिसाब से। मुझे भी देखना है कि मैंने भी जिस तरीके से इन लोगों को सपोर्ट किया है, नहीं पर क्या है कि अगर मैं मेरा ओपिनियन दे दूंगा ना कि मुझे कौन लगता है, तो यार कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई वीडियो क्रिएटर को के ही ओपिनियन सेम हो जाते हैं, मतलब कभी-कभी कमेंट करने वाला साइड ले लेता है। मैं वो नहीं चाहता हूँ। मैं, मैं वरना कुछ लोग जो हेटर है वो लोग मुझे बायस भी बोल देंगे, तो वैसा नहीं चाहिए मुझे। मैं मेरा ओपिनियन आप पूछोगे तो मैं दे दूंगा बाद में, मतलब चाहे ये लोग जीते ना जीते, आ, कोई अगर मेरा जो मुझे लगता है कि बंदा वो जीतना डिज़र्व करता है, अगर नहीं भी जीतता है तो आगे चल के मैं बता दूंगा कि मैं, मुझे क्या लगता था कि कौन जीतना चाहिए था, तो ये बायस्ड हो जाएगा थोड़ा। इसीलिए आप बताओ आपको क्या लगता है कौन जीतेगा कमेंट्स में। वीडियो को शेयर करो, अपने को देखना है किसको कितना सपोर्ट है। इट्स नॉट अबाउट सपोर्ट, आप टैलेंट को करो बैक। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, लेकिन वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा।